तो देखो अब क्या करना है, जोन में जाना है, ठीक है। ड्रिंक ड्रिंक पूरी पेल देता हूं मैं। एक पीछे बंदा भी आ चुका है जो नेट नूट कर रहा था, और तैयार हो जाओ क्योंकि जो भी होने वाला है ना यार बहुत इंटेंस होने वाला है।
Every decision I made, yeah, I ain't ever been afraid, nah.
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome, और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू pubg mobile gameplay video में, जिसमें यार आपको भी नहीं लगेगा कि मैं जीत भी पाऊंगा ये कि नहीं, है ना। मतलब इतनी बुरी तरह फंसते हैं भैया, पीछे भी बंदे, आगे भी बंदे, लेफ्ट में भी, यार पूछो मत, गलत ही सीन होंगे। खैर यहाँ पे फिलहाल के लिए अपन जोर जा रखे हैं और एक आध सस्ती गने भी मिल गई है मुझे, तो पेटी बनाना चालू करता हूँ।
बॉट बॉट है ना वो?
अब ये बंदा बोट तो बिल्कुल भी नहीं होता, लेकिन यार ये बोट की मौत ठिलता है। अरे नंगा भगते हुए आ रहा है दूर से, पता नहीं जहां पे ये कूदा था वहां पे भी बंदे आए होंगे, और यहाँ पे मैं तो था ही। मतलब देखो यार अपन है मिट्टी दिल इंसान, निहत्ता बंदा दिखे तो भैया पेटी बनाओ उसकी सीधा। खैर यहाँ पे ठिपी पी ले रहा हूँ क्योंकि बाकी बंदे आ चुके हैं मुझे पेलने।
क्या कर रहे हो यार तुम? किधर हो?
और ये जो हरकत मैंने की है ना, इसे ऊपर चढ़ के गोली चलाना यार इसमें बहुत रिस्क होता है। मतलब इसमें आपकी पेटी पूटी कब बनेगी आपको पता भी नहीं चलेगा। अब यहाँ पे बंदे एम फोर भी चला रहे हैं, ए के एम भी चला रहे हैं, ठीक है। उसके बाद मैं हूं, मेरे पे है सिर्फ और सिर्फ ये U M P forty five. उसके बाद वो भी ठीक है यार, काम चला लेंगे, सही है, उतरते नहीं गल, मिलती गन, समझता हूं मैं। उसके बाद सीन क्या होता है भैया, जो U M P forty five होती है उसकी गोली भी खत्म हो जाती है, ठीक है। मैं पहले जा रहा हूँ रिलोड का बटन भाई दबता ही नहीं है यार, बाद में देखता हूँ गोली खत्म हुई पड़ी है। खैर अब एस बारह के तो यार इसी से होंगे जो भी गलत सीन होंगे यहाँ पे। अब मुझे तो भाई ने नॉक किया ही किया, मतलब यार एस बारह के चला रहा हूं इतने दूर तो यही होगा, नॉक ही होऊंगा मैं। लेकिन उसके ऊपर से भाई ने बोट को भी पेल दिया, तो बदला लेना पड़ेगा। और इस भाई की कोशिश बहुत ही बढ़िया थी, मतलब यार पीछे भगते हुए भी प्री फायर दे रहे थे भाई, लेकिन क्या करे यार, आखिर में शायद गोली खत्म हो गई या जो भी सीन हुए भाई पीछे की तरफ भागने लगे। तो करना क्या था यार, उस बंदे की वहीं पे पेटी बना दी। फिर आते हैं रोजोक की पहाड़ी पे। अब देखो मेरा दिमाग खराब हो रहा है क्योंकि यार कोई आता ही नहीं है हॉट ड्रॉप में, वही गिने चुने चार पांच किलो तो यार दिक्कत होती है। तो यहाँ पे मैं अंधा रस करता हूं, वो भी बगैर हेलमेट के।
वाह।
हाँ आप सही समझे, बहाना टाइम। तो देखो यहाँ पे जब मैं उतरा यार मेरी हेल्थ ऐसे ही खत्म हो चुकी थी, ठीक है। इन लोगों ने गोली चलाई लेकिन मुझे इतना डैमेज नहीं हुआ जहां तक मुझे पता है, लेकिन जैसी बग्गी इस दीवार पे ठुकी यार दे डैमेज, ठीक है, 80% हेल्थ मेरी ऐसी चली गई। और उसके बाद इन लोगों ने भी पेल दिया मुझे। और हेल्थ के नाम पे तुम्हारे भाई पे कद्दू कुछ नहीं है, मतलब देखो लाल हुआ पड़ा है, लेकिन उसके बाद भी ढीठ होने के कारण यार पीक पाक कर रहा हूं, ऊपर में भग रहा हूं, ठीक है। और हेल्थ तो है ही नहीं, ऊपर से हेलमेट भी नहीं था, खैर हेलमेट मिल गया। तो यहाँ पे आके इस बंदे की पेटी बनाता हूँ, यहाँ पे एक आध बॉट भी आते हैं उनकी भी पेटी बनाता हूँ। उसके बाद उनको ढूंढता हूँ जो यहाँ रोजॉक में कैंपिंग करके बैठे होते हैं। तो सामने जो घर है वहां छत पे एक बंदा होता है, उसके फुट स्टेप दबा के आते हैं। तो करना क्या था यार, मैं दे भग के जाता हूँ छत की तरफ। और अच्छा हुआ हीलिंग मिल गई मुझे, नहीं तो यार ऐसी रस करता मैं। और यार ये वो टाइम होता है जब बहुत दुख होता है अपनी पेटी बनने का, ठीक है। हवा में पेटी बनाने में यार अलग ही टाइप का मजा आता है। और इस बंदे को अलग ही टाइप का दुख हुआ होगा, मतलब सोचो यार आप कूदते हो, ठीक है, आपको लगा भाई बच गया मैं, बंदा पेलने आ गया था, मैं कूद चुका हूं, मैं बच गया, लेकिन उतने में ही आपकी हवा में पेटी बन जाती है। खैर यहाँ पे एक आध और कैंपर होते हैं, उन्हें पेलता हूं और उसके बाद रोजॉक की पहाड़ी में बंदे आ जाते हैं। और यार जिस हिसाब से ये लोग गोली चला रहे हैं ना फुल चौड़ में, मुझे लग नहीं रहा कि ये लोग भगने वाले हैं यहां से कहीं। तो हाँ ये लोग हम पे रस करने की सोच रहे होते हैं। अब सबसे पहले इनका एक बंदा भग के आ रहा होता है कि यार आज तो मैं ही पेटियां बनाऊंगा, लेकिन वो देखता है कि हम लोग यहां पे रुक गए तो भाई उल्टा हो जाते हैं। मैं कोशिश करता हूं पत्तों में एडजस्ट करने की, लेकिन यार कद्दू भी कोई नहीं ठिलता। लेकिन हम भी ढीठ है यार, हम भी तब तक रुकेंगे जब तक किसी एक टीम की पेटी ना बन जाए। और वो भाई लेट के गोलियां चला रहे होते हैं, ठीक है। देखो लेट के गोली चलाने में मजा बहुत आता है, बिल्कुल लेजर चलती है, है ना। एक जगह पे स्कोप रखो भैया, रिकॉइल के नाम पे कद्दू कुछ नहीं होता। लेकिन दिक्कत यही होती है कि अगर आपके सामने कोई है और वो गोली चलाता है आप पे तो सीधा सर पे गोली लगती है, है ना। अगर उसका ज्यादा ही सस्ता एम नहीं हुआ तो यार सीधा सर पे गोली लगती है। तो इसे नॉक कर दिया। अब पेटियां बनाने आ चुका हूं मैं रोजॉक की पहाड़ी पे।
अब यहाँ पे तो सिर्फ और सिर्फ दो ही बंदे होते हैं, लेकिन जहां तक मुझे पता है जो गाड़ी आई है ना उस पे सिर्फ दो बंदे हैं और वो दो बंदे इन्हीं दो बंदों के टीममेट हैं। खैर उनको भी पेलेंगे यार, एक को नॉक करते पहले, लेकिन उससे पहले धड़ पैड़ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एक्स बेट और इसकी मदद से आप कई सारे sports game, cricket, football, basketball पे बेट लगा सकते हो और अपनी प्रिडिक्शन स्किल्स के थ्रू पैसे अर्न कर सकते हो। साथ ही साथ इसमें कई सारे मिनी गेम्स भी देखने को मिल जाते हैं, तो अगर आपको मिनी गेम्स खेल के भी पैसे अर्न करना है तो आप इसमें वो भी कर सकते हो। और इससे पैसे विड्रॉ करना बहुत ही हलवा है, मतलब पेटीएम, पेपाल, गूगल पे, किसी से भी आप पैसे विड्रॉ कर सकते हो। और हाँ भाई लोग, इसको ट्राई करने के लिए आपको इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी बिल्कुल ही टॉप में। और हाँ इस चीज में रिसक रुसक होता है, तो यार अगर आपको शौक है तो इसका ट्राई करना, लेकिन याद रखना यार रिसक है इसमें, तो जो भी करोगे सोच समझ के करना। और हमारे भाई छत पे आके सांप बन गए होते हैं, है ना। कपड़े हैं शेर के, भालू नहीं, शेर के हैं कि भालू के हैं, जिसके भी कपड़े भैया खूंखार जानवर के कपड़े हैं, लेकिन भाई के काम सांपों वाले हैं। लेकिन देखो अब भाई को नॉक कर दिया है ना, एक एम टू फोर पटका तो भाई अंदर भागने लगते हैं और उतने में ही मैं पकड़ लेता हूं उन्हें। खैर अब अंदर आ चुके हैं तो यार रिवाइव रिवाइव चल रहा होगा, जाके पेटी पुटी बनाते हैं इनकी भी। और हमारे इन सफेद भालू भाई को चैन नहीं है बिल्कुल भी, है ना। बड़ी मुश्किल से अभी अभी रिवाइव हुए थे, उसके बाद वापस ऊपर या कवर में जाने के बजाय भैया को नेट करना है, ये होना चाहिए जज्बा यार। खैर इसकी तो पेटी बना दी, लेकिन इनका एक बंदा अभी भी बाकी होता है जो कि ऊपर होता है, लेकिन अब वो नीचे आ चुका है। और यार ये प्री फायर देखो, गलत ही सीन होंगे यार ये प्री फायर में, देखो आप।
तो इसे जलाता हूँ मैं।
और यार जहां तक मुझे लग रहा है ना, इस बंदे ने पक्का पक्का मुझे रिपोर्ट रिपोर्ट कर दिया होगा। मतलब यार बंदा आया भी नहीं है, उससे पहले से ही मैं गोली चला के बैठा हूं, ठीक है। स्कोप खोल रखा है, गोली चल रही है, भाई बोल रहा होगा यार ऐसे कैसे, इसे रिपोर्ट मारो। खैर जो भी हो, उन दोनों बंदों की पेटी बना दी भैया, एम टू फोर नाइन वगैरह थी उनपे। और आगे जा रहे होते हैं और उतने में ही हमें यहाँ लेफ्ट में गाड़ी रुकी हुई मिलती है।
ओ कुत्ता का छोटा।
और इस टाइम पे मेरी हद से ज़्यादा फट रही होती है। मतलब देखो ये जो गाड़ी है ये बहुत ही सस्ती है, क्योंकि अगर इस गाड़ी पे कोई गोली चलाते हैं तो भैया सीधा सर पे लगती है, और सर पे लगे तो यार नॉक हो जाओगे।
और देखो जिस रफ्तार से, जिस तेजी से उन लोगों ने अपनी गाड़ी निकाली है ना, मुझे सौ प्रतिशत पता होता है कि इनको हमारी पेटी बनानी है, ये भी किल के भूखे हैं। मतलब देखो जोर तो आए नहीं, ये लोग कहीं सेफ सूफ उतरे होंगे, गन गुन ले ली, अभी आ चुके हैं फुल जोश में। तो मैं बोलता हूँ भैया मुझे पक्का पता ये लोग अपने पे आने वाले हैं, तो मैं घर पे जाता हूँ सीधा, है ना, क्योंकि यार ओपन में कौन कहाँ से लेट के पेल दे पता भी नहीं चलता, पेटी कब बन जाए कुछ भी पता नहीं चलता। खैर यहाँ पे मैं रुका होता हूँ और जैसा कि मुझे लगा ही था ये लोग आते हैं हमारी पेटी बनाने के लिए, और ये लोग हमें वहां पे ढूंढ रहे हैं जहां पे पहले रुक के मैं इन पे एम फोर पटका रहा था।
तो पीछे आ रहे पीछे आ रहे।
और जहां तक मुझे पता है इनकी पूरी स्क्वाड यहीं पे आ चुकी है, ठीक है। एक बंदे को मेरे टीममेट ने नॉक किया, मैंने एक बंदे को पेला, उसके बाद भी कोई राइट से डीपी पेला था। और देखो ये जो मोली है ना, हाँ मेरा टीममेट नशे में नहीं है, उसने नहीं की, कोई बहुत ही पास भी आ चुका है, तो टोटल गलत सीन होंगे यहाँ पे।
आ जाओ इसको पकड़ते आ जाओ आ जाओ लेफ्ट से आ जाओ नीचे। बस के पीछे बस के पीछे आ जाओ। अरे आ जाओ यार।
इसीलिए यहाँ पे मैं ओपन में नहीं रुक रहा था, है ना। देखो इस बंदे को मैं पेलता हूं, इसकी सीधा पेटी बनती है। तो यहाँ पे सीन क्या हुआ होता है, ये चौड़ में, फुल चौड़ में ऊपर ओपन में रुके होते हैं, लेकिन ओपन में एक और स्क्वाड आती है और उन बंदों की पेटी बना देती है जो चौड़ में रुके थे यहाँ पे। तो हमें अब उनसे भी फाइट लेनी पड़ेगी। और ये लोग भी पूरे झुंड में आए होते हैं, है ना। मतलब एक दोबारा से एक बंदे को मैंने नॉक किया, एक बंदे को मेरे टीममेट ने नॉक किया, उसके बाद भी कोई ना कोई बचा हुआ है। तो यहाँ पे दोबारा वही हो जाता है जो अभी कुछ मिनट पहले हो रहा था यार, ऊपर पे एक स्क्वाड है और हम यहाँ नीचे पे बैठे हैं, सेम टू सेम वही चल रहा है। बस फर्क इतना है कि यार इस बार गलती से हेडशॉट लग चुका है मेरा। लेकिन देखो ओपन में चार चार बंदे बैठे पड़े हैं, ओपन में रस करेंगे ना, हमारी सीधा पेटी बनाई जाएगी, वो रिवाइव कैंसिल करके हमारी पेटी बनाएंगे। तो हाँ यार बस इंतजार कर रहा हूं कि ये कहीं ओपन में भगे और मैं इनकी पेटी बनाऊं।
ओ इधर है। ओके।
लेकिन ये सब के सब मिलके रैंक पुश कर रहे हैं, है ना। मतलब एक बंदे को नॉक करता हूं, सोचता हूं कि भैया आज तो पेटी बनाऊंगा, दूसरा बंदा न जाने कहां से लेट के कवर फायर दे रहा होता है। तो भैया पूरी जान लगा के पूरी स्क्वाड को जिंदा रखने की कोशिश चल रही है, लेकिन हम भी ठीक है यार, हम भी पेलने की कोशिश करेंगे।
और यहाँ पे पेलने की कोशिश का तो नहीं पता, लेकिन यार गोली बर्बाद करने की कोशिश दबा के कर रहा हूं मैं, है ना। इधर उधर चलाया जा रहा हूँ गोली, स्मोक में एडजस्ट करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन कोई ठिलके नहीं देता। लेकिन देखो अब वो लोग ओपन में है और वो लोग जोन में भी नहीं है, इसलिए भैया हम लोग पहले ही घर पे आ गए। और सही है यार, जोन भी अपने पे बन गया। तो करना क्या है यार, बस इंतजार करो और उतने में ही इंतजार करते करते एक बंदा ओपन में भगता है।
हम्म।
और इन लोग को लगता है कि यार मेरा स्प्रे बहुत ही सस्ता है, हम ओपन में भागेंगे। ठीक है यार, मतलब मिस हो गए शॉट, कोई भी नहीं ठिला, लेकिन यार ऐसे ओपन में भग के यार मेरी बेइज्जती तो मत करो। खैर एक बंदा ओपन में भगता है, गलती से मैं उसे नॉक करता हूँ और पेटी ए डब्ल्यू एम से बनाता हूँ, मजा टैप आ गया बिल्कुल ही। तो देखो अब ये लोग कमजोर हो चुके हैं, पूरे चार बंदे तो नहीं आएंगे कम से कम। तो यहाँ पे मैं रुक ही रहा होता हूँ कि इतने में ही पीछे देखता हूँ मैं कि चल क्या रहा है, और मुझे गाड़ी आते हुए दिखती है पीछे से।
एक पड़ी लाल बंदे को। ये लोग क्लोज इन कर रहे हैं।
और जब तक मैं गाड़ी पे गोलियां बर्बाद कर रहा था, ये लोग घर पे आ जाते हैं और यार पूरी कोशिश कर रहे हैं हमें घुस के पेलने की। तो करना क्या है यार, यहाँ पे खड़े हो जाओ ठिपी पी लेके और इंतजार करो इनके अंदर आने का। और इन्हें जल्दी पेलना होगा क्योंकि यार जून भी आने वाला है। ठीक है वो तो सही है यार, जून से तो बच जाएंगे, लेकिन दिक्कत यह है कि जो सामने घर पे गाड़ी पे गोली चला रहा था ना, वो हमें दिक्कत देंगे अब। और ये बंदा मेरे ख्याल से रिवाइव देने के लिए पूरी जान से भगते हुए आ रहा था, लेकिन यार सीढ़ियों में ही पेल दिया भाई को। और ये देखो नॉक होके भाई कहाँ गाड़ी के पास जा चुके थे। खैर अब स्नाइपिंग का टाइम है।
ओ भाई क्या मारा इसने।
और यार आगे जो बंदे बैठे ना, उन पे भी डिरॉप की गने दबा दबा के है। मतलब एक बंदा ए डब्ल्यू एम चला रहा है, एक बंदा एम के चला रहा है, न जाने क्या क्या होगा इन पे। तो करना क्या था यार, आगे स्मोक बनाता हूं मैं, ठीक है मेरा टीममेट बनाता है, मैं बहुत आलसी हूं, लेकिन हाँ मैं भी एक स्मोक फेंक दूंगा आगे और भगने की कोशिश करेंगे यहां से।
चलो ना।
और यार जहां तक मुझे लग रहा है वो ग्रोजा की आवाज थी, है ना, मतलब समझ में नहीं आया ठीक से, लेकिन हाँ जहां तक मुझे लगता है ग्रोजा भी है इन पे। तो देखो पूरी दिक्कत होने वाली है, अगर क्लोज रेंज लड़े तो भी ढील सकते हैं, लॉन्ग रेंज लड़े तो भी ढील सकते हैं, मतलब यार बढ़िया गन है, डिरॉप की गनें बढ़िया ही होती हैं। तो करना क्या था यार, मैं बोलता हूँ भैया ओपन में ले लो। देखो अगर घर खाली होता तो मैं जरूर जाता, लेकिन अभी ठोकना वहां पे भैया कितने बंदे बैठे पड़े हैं, किसी को भी नहीं पता। तो मैं यहाँ ऊपर में लेता हूँ और यहाँ आते आते मुझे सांप भी दिख जाते हैं। तो हाँ, हम घिर चुके हैं और तैयार हो जाओ, सब कुछ इंटेंस होने वाला है। और ये बंदा जहां देख रहा था ना, वहां से मैं पक्का हो जाता हूं कि यार कोई ना कोई सांप बना है यहाँ पे।
<laughs>
अब देखो यहाँ पे सीन क्या है। लेफ्ट में जहां पे मैंने एक बंदा नॉक किया वहां पे तीन टोटल बंदे बैठे पड़े हैं। राइट में जहां पे मैंने पहले एक बंदा नॉक किया था यहाँ पे भी तीन बंदे बैठे पड़े हैं और हम दो बंदे बीच में फंस रखे, तो हाँ सब हर कोई हमें ही मारने की कोशिश करेगा। और यार जोन अभी के लिए तो साथ दे रहा है, लेकिन कब तक? ठीक है, मुझे भी अच्छे से पता है, आपको भी पता होगा कि यार गलत सीन बगैर हुए जाता नहीं मेरा मैच ठीक से। तो हाँ, जोन भी धोखा देगा, लेकिन देखो जो घर पे बंदे थे ना उन्हें जोन पहले धोखा दे देता है। तो करना क्या है यार, वो लोग ओपन में भगते हुए आएंगे पूरी चौड़ में और हम लेट के फायरिंग करेंगे, जिससे गलत सीन भी हो सकते हैं।
पीछे स्मोक हो रखा। इधर है ओ अबे आराम से।
और यहाँ पे मैं हर चीज उल्टा कर रहा हूँ। ठीक है, बंदे क्या करते हैं, AWM से हेडशॉट पेलते हैं, नॉक करते हैं और उसके बाद M4 से फिनिश करते हैं। मैं भैया उल्टा ही सीन कर रहा हूँ यहाँ पे, मैं M4 चला रहा हूँ, बंदा नॉक हो रहा है, उसके बाद AWM निकाल के उसकी पेटियां बना रहा हूँ। मतलब यार एक तरह से बर्बाद ही कर रहा हूँ मैं AWM। खैर बंदों के हेलमेट तोड़ चुका था मैं पहले ही, तो यार थोड़ी सी थोड़ी सी आसानी होगी उनको नॉक नॉक करने में। तो एक बंदे की पेटी बना दी, राइट वाला एक बंदा नॉक है, लेकिन एक बंदा अभी भी अलाइव है।
एक बंदा इधर।
और जैसा कि मैंने पहले बोला था यार, हर किसी को रैंक प्यारी है यहाँ पे बहुत, है ना। तो एक बंदे पे स्प्रे दे रहा हूँ, दो चार गोली लग रही है, वहां से उसका दूसरा भाई कवर फायरिंग दे रहा है। और देखो दिक्कत क्या है, वो जो जोन में बंदे हैं वो दिक्कत नहीं है, दिक्कत ये है कि यार ये जो बंदा बच रखा है ना घर वाला, ये पीछे है और ये पेटी बना सकता है।
वो शायद वहां पहुंच गया वो नेट करना।
अब यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ दो गोली में नॉक होता हूं। मैं बोलता हूं भैया क्यों, मैंने क्या बिगाड़ा pubg का कि मुझे दो गोली में नॉक किया गया। बाद में पता चलता है कि भैया वेस्ट ही नहीं है हम पे। तो हाँ ये सीन तो होने ही थे। तो देखो अब क्या करना है, जोन में जाना है, ठीक है। ड्रिंक ड्रिंक पूरी पेल देता हूं मैं। एक पीछे बंदा भी आ चुका है जो नेट नूट कर रहा था, और तैयार हो जाओ क्योंकि जो भी होने वाला है ना यार बहुत इंटेंस होने वाला है। तो मैं वेस्ट भीख में ले लेता हूँ क्योंकि भैया गोलीबारी मुझे ही दबा के करनी पड़ेगी अब।
वो रहा। वो लास्ट है लास्ट है इधर लेफ़्ट
Enemies ahead!
क्या कर रहा है ये? भाई क्या कर रहा है ये? एम टू फोर नाइन क्या है ये?
उस बंदे ने सौ की सौ गोली सांप बन के पेल दी। ठीक है मतलब भाई ने बढ़िया खेला यार। देखो आप लेट रखे हो, उस बंदे को भी पता था यार अगर वो गोली चलाना बंद करता है तो मैं ढीठ की तरह उठूँगा यहाँ से और उसकी पेटी बना दूँगा। तो भाई पूरी सौ की सौ गोली चला देते, लेकिन यार मैं इतना ढीठ मतलब बैठा रहा टीपीपी लेके। मैं भी देख रहा हूँ यार इसका नेट लैग हुआ कि सीन क्या चल रहा है, लेकिन लैग लूग कद्दू भी नहीं हो रहा था, भाई ने सौ गोली चलाई या लैग हो रहा था, खैर जो भी सीन था यार सामने उठता ना मैं सीधा पेटी बनती। और भाई पे ग्रोजा भी थी, मतलब स्विच कर दी थी भाई ने और प्री फायर देने के लिए, लेकिन यार पेल ही दिया भाई को। तो भाई लोग यार इस गलत सीन के लिए, उस बंदे की सौ गोली के लिए और ये इंटेंस लास्ट सर्कल के लिए यार लाइक पेलना मत भूलना, बिल्कुल नीला टैप कर दो लाइक के बटन को पेल के बिल्कुल। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो करो सब्सक्राइब और भी ऐसे ही गलत सीन, इंटेंस गेम प्ले और सस्ती कमेंट्री के लिए। तो आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, जाते जाते वो ऐप चेकआउट करना मत भूलना, अगर आपको शौक है इस सब का तो उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी। तो कल मिलते हैं भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, बाय बाय।